Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है Heart Rate. देखिए, हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उसके कॉन्ट्रैक्ट होने की कुछ रिदम होती हैं कि वो एक मिनट में कितनी बार कॉन्टैक्ट हुआ। जब लगातार रिदम के साथ जब कॉन्टैक्ट होता है, इस वजह से अपन को बॉडी को क्या लगातार ब्लड सप्लाई होती रहती है। तो इस रिदम की वजह से ही अपन के जो रिदम कौन मेंटेन कर रहा है, ऐसे नोड, इसकी वजह से अपन को बॉडी को लगातार ब्लड सप्लाई हो रही है, ठीक है। तो एक Heart Rate, Heart Rate होता क्या है दरअसल, जो अपन का हार्ट है वो एक मिनट में कई बार कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो heart rate the speed at which heart beat, मतलब हार्ट जितनी बार धड़कता है, जितनी स्पीड से धड़कता है उस स्पीड को क्या बोल देते हैं अपन लोग, Heart Rate बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मल जो Heart Rate होती है, मतलब नॉर्मल जो धड़कने की उसकी स्पीड होती है कितनी होती है, बहत्तर बार एक मिनट में, ठीक है। तो बहत्तर पर मिनट Heart Rate कितनी हो जाती है अपन की, बहत्तर पर मिनट, जो साठ से हंड्रेड तक वेरी हो सकती है कि हाँ इतना इतने लोएस्ट सिक्सटी तक जा सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा कितना हंड्रेड तक जा सकती है, ठीक है। रेगुलेशन देखें अपन Heart Rate का किस तरह से रेगुलेट होती है, तो heart rate varies during normal physiological conditions that is exercise, emotions. मतलब देखिए सबसे पहले तो अपन क्या करेंगे, Heart Rate को उसको वेराई करने देखेंगे कि किस तरह से वेराइज होती है, क्यों अगर कांस्टेंट Heart Rate थी तो क्यों उससे थोड़ी अलग हुई, अगर अलग हुई है या थोड़े बहुत उसमें चेंज हुआ है तो उसको अपन वापस से कैसे ला सकते हैं कि अपन के बॉडी में ये स्पेशल टाइप ऑफ सिस्टम पाए जाते हैं। देखिए इस पर अच्छा शॉर्ट नोट आता है या लॉन्ग नोट भी पूछा जा सकता है, अलग-अलग शॉर्ट नोट करके पूछे जा सकते हैं। तो ये अपन देखने वाले हैं जो यूनिवर्सिटी में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। Heart rate varies during normal physiological condition that is exercise, emotion E T C, ठीक है। इमोशन एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उस टाइम पे बढ़ जाती है, या फिर कोई वार्म अप कर रहे हैं या दौड़ रहे हैं इमोशंस के टाइम पे, कोई रो रहा है कोई या कोई डर गया तो इस टाइम पे भी क्या Heart Rate बढ़ जाती है। It alter heart rate is quickly brought back to normal, it is because of regulatory mechanism. देखिए ये जो बदली हुई Heart Rate है इसको वापस से ला सकते हैं अपन लोग, अपन की बॉडी वापस से वैसे के वैसे ही कर देती है, क्योंकि हमारी बॉडी में क्या होता है special type of regulatory mechanism. अब ये रेगुलेटरी मैकेनिज्म किसके द्वारा काम करता है, तो ये मेनली होता है अपन का नर्वस सिस्टम। तो एक नर्वस मैकेनिज्म होती है जो इसको क्या करती है, वापस से लाने में हेल्प करती है। तो heart rate is regulated by nervous mechanism जो क्या होती है तीन कंपोनेंट से मिलकर बनी होती है। तो अपन की जो Heart Rate किससे अपन की रेगुलेट होती है, नर्वस मैकेनिज्म से, ठीक है। अपन के इसमें क्या होते हैं, तीन कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं। सबसे पहले होता है vasomotor center, फिर होते हैं अपन के Motor fibers जो क्या होते हैं हार्ट तक जाते हैं, कुछ होते हैं sensory fibre. देखिए इसमें क्या केवल सिर्फ vasomotor center एक सेंटर होता है, स्पेशल टाइप्स ऑफ सेंटर अपन के ब्रेन में, तो केवल वही तो रेगुलेट कर नहीं सकता, उसको कुछ संदेश भी चाहिए जो वहाँ से क्या होते हैं उस पार्ट से ब्रेन तक आएंगे, फिर ब्रेन से उस पार्ट तक जाएंगे। तो कुछ संदेश लेने वाले, कुछ इम्पल्स ले आने वाले होते हैं, कुछ संदेश ले जाने वाले होते हैं, ठीक है। तो उनको क्या बोलते थे हम, Motor fibre, sensory fibers, और जो एक अपन का क्या होता है मेन क्या होता है, vasomotor center. तो अपन का जो vasomotor center होता है वो क्या होता है पता है, वो होता है अपन का ये पोन्स और मेडुला होते हैं जो अपन एनाटॉमी में पढ़ेंगे फोर्थ वेंट्रिकल। तो फोर्थ वेंट्रिकल के अपर पार्ट लोअर पार्ट ये पोन्स और मेडुला से बने होता है, और जो अपन का इस पीछे की तरफ क्या होता है अपन का सेरिबेलम होता है। तो ये पोन्स के लोअर पार्ट में और मेडुला के अपर पार्ट में क्या होता है ये vasomotor center पाया जाता है। अब vasomotor center का एक बना होता है ये भी अपन देखते हैं।
तो vasomotor center, vasomotor center क्या होता है? ब्रेन का एक सेंटर है जो क्या करता है अपन का ब्लड प्रेशर और Heart Rate दोनों को रेगुलेट करता है, जिसको क्या बोलते हैं अपन लोग vasomotor center, ठीक है। इसके लिए कार्डियक सेंटर भी बोलते हैं क्योंकि ये कार्डियक एक्टिविटी को रेगुलेट कर रहा है, ठीक है। It is bilaterally situated in the reticular formation of medulla oblongata and lower part of pons. तो लोअर पार्ट ऑफ पोन्स और मेडुला ऑब्लंगेटा में क्या है? रेटिकल रेटिकुलर फॉर्मेशन। अब रेटिकुलर फॉर्मेशन क्या होते हैं, जब अपन के जो व्हाइट fibers होते हैं वो व्हाइट fibers जब क्या ग्रे मैटर में से गुजरते हैं तो इस तरह से ये क्या होता है, ये रेटिकुलर फॉर्मेशन बनाता है, ठीक है। तो रेटिकुलर फॉर्मेशन किसका, लोअर पार्ट ऑफ पोन्स और मेडुला के बीच में क्या होता है, अपन का vasomotor center होता है। देखिए ये तो मैंने लिया अपन का कोरोनल सेक्शन, यहाँ पे देख सकते हैं अपन लोग, ये सॉरी ये, ये वाला अपन का सैजिटल सेक्शन लिया था मैंने और ये वाला अपन का लिया मैंने ट्रांसवर्स सेक्शन। तो ट्रांसवर्स सेक्शन में अपन देख सकते हैं कि किस तरह से तीनों सेंटर हैं। ये वाले सैजिटल सेक्शन में कौन कौन से, एक दो तीन, तीन सेंटर दिख रहे हैं अपन को, ठीक है। तो ये आगे देखने वाले हैं अपन लोग एरिया ऑफ vasomotor center. तो अब अपन देखने वाले हैं vasomotor center में कितने टाइप के एरियाज होते हैं। देखिए vasomotor center में तीन टाइप के एरिया होते हैं, एक होता है vasoconstrictor area, vasodilator area और एक होता है सेंसरी एरिया। जो वेसो कॉन्स्ट्रक्टर एरिया है, इससे नाम से पता चल रहा है मतलब वेसल्स का कॉन्स्ट्रक्शन कराने वाला, इसलिए इसको बोल देते हैं अपन कार्डियो एक्सेलरेटर भी बोलते हैं, क्योंकि Heart Rate को एक्सेलरेट भी करता है और ब्लड वेसल्स का कॉन्ट्रैक्शन भी कराता है, ठीक है। दूसरा होता है वैसोडायलेटर एरिया, ये ब्लड वेसल्स को डायलेट भी कराता है और जो अपन की Heart Rate रहती है उसको इनहिबिशन भी करता है, ठीक है। सेंसरी एरिया मतलब कोई भी पेन सेंसेशन हो रहा है या कोई किसी भी तरह का सेंसेशन जो क्या करता है ये sensory fibers के द्वारा सेंस करता है, ठीक है। तो ये हो जाता है अपन का सेंसरी एरिया। अब इनको देखेंगे अपन के कहाँ पे इनकी सिचुएशन होती है, किस तरह से ये अपना फंक्शन करते हैं और किन किन से ये कंट्रोल होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपन का सिचुएशन देखते हैं अपन। तो जो वेसो कॉन्स्ट्रक्शन एरिया होता है जिसको अपन कार्डियो एक्सीलेटर बोले थे, वो कहाँ पे सिचुएटेड होता है? Reticular formation of medulla and floor of fourth ventricle and forms lateral portion of vasomotor centre. तो देखिए मैंने आपको बताया था ये पोन्स मेडुला, ये क्या फ्लोर ऑफ फोर्थ वेंट्रिकल, तो फोर्थ ऑफ फोर्थ वेंट्रिकल का फ्लोर ये हो गया पोन्स मेडुला। तो यहाँ पे जो अपन का पाया जाता है ये वाला अपन बोल सकते हैं क्या है अपन का वेसो कॉन्स्ट्रक्टर एरिया। अब क्या ये वाला आ रहा है लेटरल पोर्शन, ये लेटरल पोर्शन बना रहा है, ठीक है, लेटरल पोर्शन। तो ये कौन सा हो जाएगा अपन का कार्डियो वो वेसो कॉन्स्ट्रक्टर एरिया या कार्डियो एक्सेलरेटर एरिया, ठीक है। अब फंक्शन दूसरा नंबर अपन कैसा वैसोडायलेटर एरिया। तो वैसोडायलेटर एरिया में वही का वही लिख देना है, reticular formation of medulla oblongata and floor of fourth ventricle. और ये कौन सा बनाएगा medial portion of vasomotor centre. तो ये बनाएगा कौन सा, मीडियल पोर्शन बनाएगा, ठीक है। इसने लेटरल बनाया, इसने मीडियल पोर्शन बनाया, और ये कौन सा बनाएगा nucleus of tractus solitarius and medulla. तो मेडुला में स्पेशल टाइप ऑफ न्यूक्लियस पाए जाते हैं जो अपन एनाटॉमी में पढ़ेंगे जब क्रॉस सेक्शन पढ़ते हैं ब्रेन के, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं यूनिवर्सिटी के लिए। तो उसमें अपन देखेंगे कि ट्रैक्टस सॉलिटेरियस क्या होता है, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा, ठीक है। तो सेंसरी एरिया क्या होता है, nucleus of tractus solitarius and medulla and form posterior part of vasomotor centre. आपको इतने ध्यान रखना है, ये लेटरल पार्ट बनाता है, ये मीडियल पार्ट बनाता है, और ये कौन सा बनाता है, पोस्टीरियर पार्ट बनाता है। और कैसे ये वाला फ्लोर ऑफ फोर्थ वेंट्रिकल में होते हैं, ये भी फ्लोर ऑफ फोर्थ वेंट्रिकल में होता है, जबकि इसको ये क्या होता है अपन का न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरियस होता है, ठीक है। फिर अपन देखते हैं इसके फंक्शन क्या होते हैं। तो देखिए नाम से अपन को पता चल गया था कार्डियो एक्सेलरेटर, मतलब एक तो Heart Rate बढ़ाएगा और साथ ही क्या करेगा, वैसो कॉन्स्ट्रक्शन करेगा। ये Heart Rate कम करेगा और वैसो डायलेशन करेगा, और ये क्या करेगा, इंपल्स रिसीव करेगा किसी भी टाइप की इंपल्स नर्व से, ठीक है। Increase heart rate by sending accelerator impulse to heart rate via sympathetic nerve, also cause vasoconstriction. तो सिंपैथेटिक नर्व के थ्रू ये इंपल्स सेंड करके Heart Rate बढ़ा देगा और वैसो कॉन्ट्रैक्शन भी कराएगा। Decrease heart rate by sending inhibitory impulse to heart via vagus nerve. तो वेगस नर्व के थ्रू इंपल्स सेंड करके क्या करेगा, Heart Rate को कम कर देगा और वैसो डायलेशन भी कराएगा, ठीक है। Receive impulse via ninth and tenth nerve, glossopharyngeal और वेगस नर्व से क्या इंपल्स रिसीव करेगा और क्या करेगा, पर्टिकुलरली कौन वेरो रिसेप्टर, तो क्या जो भी चेंजेस हो रहे हैं तो उनको क्या करेगा, ठीक कर देगा, ठीक है। फिर अपन का कंट्रोल देखते हैं तो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन एरिया किसके कंट्रोल में होता है, under control of hypothalamus and cerebral cortex, ठीक है। जो वेसोडायलेटर एरिया होता है वो हाइपोथैलेमस सेरिब्रल कॉर्टेक्स के साथ साथ बेसो बेरोरिसेप्टर, कीमोरिसेप्टर और सेंसरी रिसेप्टर भी इसको रेगुलेट करते हैं। जबकि जो अपन का सेंसरी एरिया होता है वो किस उस वो किसको कंट्रोल करता है, वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर एरिया और वेसोडायलेटर एरिया को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो ये रहा अपन का सबसे पहले vasomotor center. Vasomotor center में अपन ने तीन एरिया पढ़ लिए, उन तीन उनकी सिचुएशन पढ़ ली, फिर उनके फंक्शन पढ़ लिए, उन, उनको किस तरह से कंट्रोल किया जाता है, ठीक है। अब अपन देखते हैं motor nerve fibres to heart. देखिए अपन ने vasomotor center पढ़ लिया, अपन नर्वस मैकेनिज्म पढ़ रहे हैं Heart Rate कंट्रोल की, उसमें अपन ने सबसे पहले vasomotor center पढ़ा, उसके एरिया देख लिया। अब अपन देखने वाले हैं मोटर नर्व fibers किस तरह से हार्ट को जाते हैं। तो हार्ट रिसीव करता है efferent nerve from both division of autonomic nervous system. Autonomic nervous system के दो डिवीजन अपन ने पढ़े थे, पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक। तो दोनों के द्वारा क्या होता है, दोनों डिवीजन क्या होते हैं, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के हार्ट तक पहुंचते हैं। अब पैरासिम्पैथेटिक किस तरह से सप्लाई करता है और सिंपैथेटिक किस तरह से सप्लाई करता है। तो देखिए पैरासिम्पैथेटिक क्या होता है, पहली बात तो ये पता है क्या ये एक्सलेट नहीं करता है, ये क्या करता है, इनिबिशन करवाता है। तो कार्डियो इनिबिटरी होता है। Fibres reach to heart by cardiac branch of vagus nerve. तो पैरासिम्पैथेटिक किसके थ्रू पहुंचता है, वेगस नर्व के थ्रू पहुंचता है हार्ट तक, ठीक है। कार्डियो इनहिबिटरी होता है। अच्छा, ओरिजिन कहाँ से होता है, ये डोर्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस से अराइज होता है। तो एक बार इसको अपन देख ले रहे हैं, ये अपन देख रहे हैं, देखिए डोर्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस यहाँ पे क्या मेडुला में है, ठीक है, वहाँ से ये अराइज हुआ। ये प्री गैंग्लियोनिक fibers हैं। प्री गैंग्लियोनिक fibers कौन सी, लेफ्ट वेगस के थ्रू। और फिर क्या पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर, और पोस्ट गैंग्लियोनिक fibers कहाँ पे सप्लाई कर देंगे अपन के एसओ नोड, और बहुत थोड़ा भाग कहाँ पे ए, वो एवी नोड पे सप्लाई करेगा, मेन पार्ट एवी नोड पे, और बहुत थोड़ा पार्ट कहाँ पे चला जाएगा, एसए नोड पे चला जाएगा, ठीक है। ये हो गया अपन का। और इसकी राइट वाला पार्ट रहेगा जो राइट वेगस, वो भी डोर्सल न्यूक्लियस ऑफ वेगस है, तो वो भी आएगा। वो मेनली किसको सप्लाई करेगा, राइट वेगस किसको सप्लाई करेगा, एसए नोड को, और बहुत थोड़ी ब्रांच, बहुत ही कम ब्रांचेस क्या करेगा, किसको कराएंगी, एवी नोड को सप्लाई करेंगी। तो इस तरह से क्या होता है अपन का पैरासिम्पैथेटिक इसका पार्ट ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का पैरासिम्पैथेटिक पार्ट हार्ट को इस तरह से fibers पहुंचाता है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन देखिए इधर लिखा है pre ganglionic parasympathetic fibres pass by cardiac branch of vagus. तो कार्डियक ब्रांच ऑफ वेगस के थ्रू क्या होते हैं, इसके पैरासिम्पैथेटिक fibers पास होते हैं। Reach heart and terminate on post ganglionic neurons. Post ganglionic neuron पे अभी देखा अपन ने कि किस तरह से टर्मिनेट हो गए थे। Most of fibres from right vagus terminate in S A node and remain on AV node. तो जो राइट वेगस के अपन ने फाइबर देखे थे किस पे टर्मिनेट हुए थे, एस ए नोड पे, और बहुत कम जो रिमेन बचे हुए थे वो कहाँ पे, एवी नोड पे। जबकि most of left vagus fibre terminate on AV node and remain on S A node, ठीक है। तो जो लेफ्ट वाले थे वो कहाँ पे, एस ए नोड पे, और बहुत कम बचे हुए कहाँ पे, एस, जो एस ए नोड पे, ज़्यादातर कहाँ पे, एवी नोड पे, और कम बचे हुए कहाँ पे, एस ए नोड पे। Ventricles do not receive the vagus nerve supply, ventricle को वेगस नर्व सप्लाई नहीं करती है, ठीक है। तो ये अपन ने देख लिया है किस तरह से वेगस का, वेगस नर्व का सप्लाई हो रहा है अपन के हार्ट के लिए। अब यहाँ पे क्या वेंट्रिकल को लिखा एक पॉइंट, आखिरी पॉइंट था कि वेगस नर्व सप्लाई नहीं करती है वेंट्रिकल को, तो क्यों नहीं करती, उसका क्या सिग्निफिकेंस होता है वो अपन आगे देखेंगे। पहले ये देख रहे हैं पैरासिम्पैथेटिक नर्व का काम क्या होता है। ये कार्डियो इनिबिटरी होता है and carries inhibitory impulse from vasodilator area to heart. तो जब अपन के पैरासिम्पैथेटिक fibers होते हैं वो क्या करते हैं, कार्डियो इनिबिटरी इंपल्स लाते हैं कहाँ से, इनिबिटरी एरिया से, और कहाँ से वैसो सॉरी वैसोडायलेटर एरिया से इनिबिटरी इंपल्स को लाते हैं हार्ट तक, ठीक है। अब अपन देखते हैं सिम्पैथेटिक। तो पैरासिम्पैथेटिक fibers का देखिए कार मोड ऑफ एक्शन कैसा था, मोड ऑफ एक्शन कैसा था, न्यूरोट्रांसमीटर किसको क्या, वो एसिटाइल कोलिन, तो ये एसिटाइल कोलिन रिलीज करके क्या करते हैं, अपना कार्य करते हैं, ठीक है। मतलब वही बहुत स्लोली काम करता है, जबकि ये कौन सा इनिबिशन टाइप का करवाता है। सिंपैथेटिक fibers देखते हैं अपन, तो इस ये कैसे होते हैं, कार्डियो एक्सिलरेटिव फंक्शन करते हैं। अच्छा, कार्डियो एक्सिलरेटिव मतलब Heart Rate बढ़ाएंगे। ओरिजिन कहाँ से होता है, lateral grey horn of first fourth thoracic nerve. तो यहाँ पे अपन देख सकते हैं कि फर्स्ट फोर्थ थोरेसिक नर्व के लेटरल ग्रे हॉर्न से इनका ओरिजिन हो रहा है, ठीक है। T one, T two, T three one, T four. Course कैसा होता है, pre ganglionic fibres reach to superior, middle and inferior cervical sympathetic ganglion. फिर वहाँ से पोस्ट गैंग्लियोनिक fibers तीन नर्व के रूप में अराइज होंगे, superior cervical sympathetic nerve, middle cervical sympathetic nerve और इंफीरियर सर्वाइकल सिंपैथेटिक नर्व, ठीक है। तो ये सुपीरियर वाली किसको सप्लाई करेगी, लार्जर आर्टरीज। अब लार्जर आर्टरीज कौन कौन सी हैं, अपनी एओर्टा है, पल्मोनरी आर्टरी है और base of heart means atria side, ठीक है। रेस्ट ऑफ हार्ट जितना बचा हुआ हार्ट है वो उसके किसके द्वारा सप्लाई होगा अपन का, मिडिल सर्वाइकल सिंपैथेटिक नर्व। और जो इन्फीरियर सर्वाइकल सिंपैथेटिक नर्व है वो किसको सप्लाई करेगी, sensory nerve from the heart. तो सेंसरी नर्व को कौन सप्लाई करेगा, तो सेंसरी पार्ट कौन बनाएगा अपन का, इंफीरियर सर्वाइकल सिंपैथेटिक नर्व, ठीक है। फंक्शन क्या होता है सिंपैथेटिक पार्ट का, तो एक्ट एज कार्डियो एक्सेलरेटर। पहली बात Heart Rate बढ़वाएगा, एक्सेलरेटर जो इम्पल्स रहेंगे उनको वैसो कॉन्स्ट्रक्टर एरिया से हार्ट तक पहुंचाएगा, क्योंकि अपन ने तीन एरिया पढ़े थे अपन ने vasomotor center में, vasoconstrictor area, vasodilator area और सेंसरी एरिया। तो ये वैसो कॉन्स्ट्रक्टर एरिया से इम्पल्स लाएगा, और पहले वाला अपन ने पैरासिम्पैथेटिक पढ़ा था वो वैसो डायलेटर एरिया से इम्पल्स ला रहा था, ठीक है। Effect of stimulation of sympathetic nerve, इस पहले देखें अपन ये किस तरह से मोड ऑफ एक्शन किस तरह रहता है इसका, नॉर एड्रेनलिन निकाल के, जबकि उसके वाले का पैरासिम्पैथेटिक वाले का मोड ऑफ एक्शन कैसा था, एसिटाइल कोलिन का रिलीज करता था, ठीक है। अब इफेक्ट, इफेक्ट जो मेन क्वेश्चन इसका आता है, एक अलग से शॉर्ट नोट आता है कि effect of stimulation of vagus nerve और सिंपैथेटिक नर्व। तो देखिए सिंपैथेटिक नर्व से कुछ नहीं होगा, अगर इसको स्टिमुलेट करेंगे अपन लोग तो सीधी सी बात है कि अगर सिंपैथेटिक क्या है, कार्डियो एक्सेलरेटर है, तो इसको अगर स्टिमुलेट किया अपन ने तो क्या करेगा, Heart Rate बढ़ाएगा, ठीक है। लेकिन अगर वेगस नर्व को किया तो वो किस तरह से करता है उसको अपन अलग से देखेंगे। ये यहाँ पर देख सकते हैं अपन लोग कि सबसे पहले ये lateral horn of T three, T T T one, T two, T three, T four से अराइज हुआ, फिर सुपीरियर, मिडल और इन्फीरियर ये वाले गैंग्लियन आ गए, और वहाँ से क्या ये नर्व हुई। तो देखिए सबसे सुपीरियर वाली थी वो क्या मेन आर्टरीज को सप्लाई कर रही थी और बेसल पार्ट को सप्लाई कर रही थी, मिडल वाला रेस्ट ऑफ हार्ट और इन्फीरियर वाला क्या कर रहा था, सेंस वाला काम कर रहा था, ठीक है। इफेक्ट ऑफ स्टिमुलेशन में अपन देख लेते हैं, increase the rate and force of contraction of heart, तो Heart Rate भी बढ़ा देता है और फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन भी बढ़ा देता है। मोड ऑफ एक्शन मैंने अभी बताया आपको कि increase heart rate by secreting the neurotransmitter called noradrenaline. तो नॉर एड्रेनालिन कौन निकालता है अपन का, सिंपैथेटिक नर्व वाले फाइबर्स, और एसिटाइलकोलिन कौन निकाला था, पैरासिम्पैथेटिक वाला पार्ट, ठीक है। sensory fibers क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, एक तरह से एफरेंट फाइबर्स हैं जो क्या करते हैं, सेंस को ले जाते हैं, कोई भी एक्टिविटी हुई उसको कहाँ तक ले जाते हैं अपन के vasomotor center तक। तो afferent nerve from the heart pass by inferior cervical sympathetic nerve. These nerve carry sensation of stretch and pain from the heart to brain via spinal cord. तो कोई भी स्ट्रेच हुआ या कोई भी पेन सेंसेशन हुआ तो इसके किस ब्रेन तक ले जाते हैं, किसके थ्रू, स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ले जाते हैं। क्यों स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू क्यों ले जाए, क्योंकि inferior cervical sympathetic nerve involve है, जो कहाँ से आई थी, स्पाइनल कॉर्ड से आई थी, ठीक है। तो ये रहा अपन का तीनों पार्ट किसके, नर्वस मैकेनिज्म जो अपन की Heart Rate को कंट्रोल करती है। अब अपन देखने वाले हैं कि किस तरह से वेगल स्टिमुलेशन देते हैं तो क्या-क्या चेंजेस होते हैं।